Everyone, welcome back to my channel Beauty zone. आज मैं आपके साथ makeup fixer के बारे में डिस्कस करूंगी, शेयर करूंगी कि makeup fixer क्यों लगाना चाहिए, क्यों ज़रूरी है और क्यों लगाना चाहिए, कि हमें इसको यूज़ करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए। एक्चुअली मेरे अपने ही कई नोन में भी हैं जिन जो ये यूज़ नहीं करते, ठीक है, जो ये सोचते हैं कि इसकी नीड नहीं है। तो आज मैं आपको उसी के बारे में ही डिस्कस करूंगी और शेयर करूंगी कि भी करना कैसे चाहिए, आपने इसको अप्लाई करना है तो अप्लाई कैसे करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरे पास है Swiss beauty का makeup fixer, ठीक है। आपके पास जो भी अवेलेबल है makeup fixer आप उसके साथ ही इसको शेयर कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। मेरे पास और भी दो तीन हैं, पर वो अलग से किसी का अगर डेमो है तो वो अलग से दूंगी। फिलहाल तो सिर्फ makeup fixer के बारे में ही मैं आपको बता रही हूँ कि ये होता क्या है, इसको हमें यूज क्यों करना है और कब यूज करना है। बेसिकली makeup fixer होता है जब हम हमारे मेकअप को प्रॉपर लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए, उसको फिक्स करने के लिए जब हम मेकअप करते हैं तो नेचुरली लेडीज को ज़्यादा पता है कि जब वो मेकअप करती हैं तो वो कितनी लेयर्स अप्लाई करती हैं। फर्स्टली प्राइमर लगाया, फिर हमने फाउंडेशन लगानी है, फिर उसके बाद उसके ऊपर फेस कॉम्पैक्ट लगाया। ये सारी डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे स्टेप्स हैं वो इन स्टेप्स को एक मतलब कि प्रॉपर लेयर में मिक्स करना और उसको इंटैक्ट करके रखना, उसको वो ये काम करता है ये makeup fixer, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि भी makeup fixer मतलब कि हमें ज़रूर कोई भी अप्लाई करना है, जैसे जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उससे उसको आप उससे यूज़ कर सकते हैं। और makeup fixer हमें करना कब है, हमें इसको मेकअप को जब हमारा मेकअप कंप्लीट हो जाता है उसके बाद जो हमारा लास्ट स्टेप होता है वो होता है makeup fixer का। और जब हम इसको अप्लाई करते हैं तो प्लीज़ आपने बिल्कुल पास में लगा के इसको अप्लाई नहीं करना, तो आपका सारा ही फैल जाएगा। अगर आपका आईलाइनर वगैरह वाटरप्रूफ नहीं है तो वो बिल्कुल ही मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। तो थोड़ा सा डिस्टेंस देकर आपने इसको तो आपने इसको ऐसे अप्लाई करना है अपने फेस पे, ठीक है। ये देखिए ये छींटे छींटे करके इसको छेड़ना नहीं है, टच नहीं करना, ठीक है। थोड़ी देर के लिए आपने इसको रखना है। अगर आपके पास ब्यूटी ब्लेंडर है जिससे आप यूज कर रहे हैं तो आपने उसको थोड़ी धीरे धीरे डैब कर लेना है, ठीक है। अगर आप बिगनर हो, जैसे मैं स्टार्टिंग स्टार्टिंग में मुझे भी थोड़ा डर लगता था कि इसको अप्लाई करने में और अप्लाई करने में, तो मैं क्या करती थी, डायरेक्ट अप्लाई करने से पहले अपने इसके ऊपर अप्लाई कर लिया, इसको थोड़ी देर रख लिया और then अपने इसके ऊपर यूज कर लिया अपने फेस के ऊपर।
ये देखिए ऐसे, और इसको थोड़ी देर वेट करने दिया। जब भी आपने अप्लाई करना है तो प्लीज़ बॉटल को शेक ज़रूर करना है, विदाउट शेक की आपने बॉटल को यूज़ नहीं करना। मैं तो अगर जैसे विंटर्स होती हैं तो हमारा एकदम से फाउंडेशन कभी कभार ब्लेंड नहीं होता, तो अपने ब्यूटी ब्लेंडर के ऊपर आप इसको स्प्रे कर लीजिए और अपने उसको फाउंडेशन को ब्लेंड कर लीजिए, इजीली ब्लेंड हो जाएगी। अगर ब्रश है तो ब्रश के ऊपर भी आप उसको स्प्रे करके इजीली वो स्प्रे हो जाएगा और लॉन्ग लास्टिंग बन जाएगा। और इसको अप्लाई करना इम्पॉर्टेंट है। ये कोई ज़रूरी नहीं कहीं कहते कि हम बहुत मेकअप नहीं करते तो हमें इसकी क्या नीड है। आप मेकअप कभी कभार तो करते हैं, अगर आप बेस मेकअप ही करते हैं, चाहे आपने बीबी क्रीम ही लगाई है या आपने फाउंडेशन ही अप्लाई किया है और कुछ नहीं अप्लाई किया, तब भी आपको इसको यूज़ करना ज़रूरी है। अगर आप इसको यूज़ नहीं करेंगे तो जो भी आपने लगाया है वो सारा आप कहीं पे बाहर जाएंगे, अभी आप पहुंचे भी नहीं होंगे अपने फंक्शन पे, ओकेजन पे, वो सारा मेल्ट हो जाएगा। और अगर आपने हैंकी लगा दिया तो वो सारा आपका हैंकी के ऊपर लग जाएगा। ठीक है, तो एक साइड डिफरेंट और एक साइड डिफरेंट शो होगी। तो इसीलिए makeup fixer बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है समर्स में तो बहुत ही ज़्यादा, because ये हमारे, क्योंकि हमें स्वेटिंग होती है तो ये हमारे जो, जो हमारा फाउंडेशन है या हमारा बेस मेकअप है उसको थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। मैं आपको एक हैक बताती हूँ जो मैं बेसिकली मैं यूज़ करती हूँ मोस्टली। मैं अपना फुल मेकअप करने के बाद makeup fixer अप्लाई करती हूँ। जो भी आपके पास makeup fixer हो उसको अप्लाई करने के बाद आप हाइलाइटर लगाइए, तो देखिए हाइलाइटर बहुत पॉपअप होके आता है। मैंने अपनी एक मेकअप वीडियो में भी ये बताया था कि अगर आप makeup fixer को अप्लाई करने के बाद अगर आप अपना हाइलाइटर लगाते हैं, हाइलाइट्स पॉइंट पे अगर अपना हाइलाइटर लगाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा पॉपअप होके आता है। ठीक है, अब आप यही देख लीजिए, मैं आपको एक डेमो दिखाती हूँ छोटा सा। ये देखिए, ये कोई भी आई शेडो है, मैंने सिंपली लिया है। ठीक है, ये मैंने यहाँ लगा लिया, आपने देख लिया। ठीक है, अब मैंने इसी के ऊपर ही makeup fixer spray करके ये ब्रश के ऊपर, ठीक है, और मैंने इसको दोबारा से लिया है। अब ये देखिए आपके सामने है। हाँ, आप ये कह सकते हैं कि ये गीला है, थोड़ा सा वेट है, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पॉपअप हो रहा है। ऐसा कुछ नहीं है, ये थोड़ी देर में ये अपने आप सूख जाएगा और आप खुद देखेंगे इसके ऊपर। ये मैंने आपके सामने है रिजल्ट। ठीक है, अब मैं आपको ये भी दिखाती हूँ कि मैंने अपने फेस पे इसको अप्लाई किया है। ठीक है, तो आप खुद देखिए, ठीक है, थोड़ी देर आपने वेट करना है, एक ही जगह पर नहीं स्प्रे करना। वैसे ये Swiss beauty का चीप एंड बेस्ट है, आई थिंक 249 है इसका प्राइस और 50 एम एल की इसकी क्वांटिटी है। और ये बहुत ही इजीली आपको मार्केट में भी ऑनलाइन ऑफलाइन मिल जाएगा। मेरे पास और भी हैं, लेकिन ये सबसे चीपेस्ट है, तो मैंने कहा सबकी रेंज में है, सबके पास होता है, तो आज इसी को ही मैं अप्लाई करके बताती हूँ। ये देखिए, सी कुछ भी नहीं हुआ। पता है क्या है, makeup fixer बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हमें अपनी जो हमारी फेस है उस उसको अगर हमने हम फंक्शन तक पहुंचे ही नहीं, उससे पहले ही अगर हमारा मेकअप सारा निकल गया तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है। तो एक makeup fixer आपके पास ज़रूर होना चाहिए, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप कोई भी ले सकते हैं, मेरे पास और भी दो तीन हैं। अगर आप किसी का डेमो देखना चाहते हैं, मेरे पास मार्स का भी है जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, उसका मैं अलग से रिव्यू और डेमो करूंगी, बिकॉज अपने फेस पे अपने हैंड्स पे आपको प्रॉपर उसका दिखाऊंगी। ठीक है, तो makeup fixer आप ज़रूर ट्राई कीजिए और makeup fixer fixer आपके पास होना बहुत इंपॉर्टेंट है और ज़रूरी है। ये भी हमारी एक जो वैनिटी किट है उसका उसका एक पार्ट है, उसमें होना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर हमारा कोई आई शेडो है वो पॉपअप नहीं करता, अगर हम इसको अप्लाई करते हैं तो आप खुद देखिए आपके सामने है ये रिजल्ट। ये देखिए ये कैसे बिल्कुल ब्लेंड हो गया। ठीक है, ये जो मैंने makeup fixer के साथ किया था, ये ये देखिए आपके सामने ही है, ये बिल्कुल फिक्स हो गया है। मैंने इसको ये देख लीजिए और ये टोटली ब्लेंड हो चुका है। ये है बेनिफिट makeup fixer का। तो प्लीज़ अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। Thank you, thank you so much.